तो तुम बेपैंदी के लोटे और लुढ़कते रहते हो।
उसकी बात नहीं मैं तो मैडम मैं मीडिया के बैठिए एसी में बैठ के सड़कों पे आइए।
तुम ही यही वाला मॉडल है ये। ये क्या मॉडल तरीका है? क्या एसी में बैठना? सुनिए, क्या एसी में? अगर आज बहराइच मैं जाती हूँ तो लोग मुझे क्या बोलेंगे? भड़काऊ भाषण बड़े बड़े मंच पे नेता देते हैं। देश का मिनिस्ट्री मीडिया जिसको चौथा स्तंभ कहा जाता है, दुर्भाग्य से। सोच करके, तोल करके बोलना चाहिए। अगर तोल करके नहीं बोलते तो आप देख रहे हैं देश का मिनिस्ट्री मीडिया पिछले पाँच दिन से क्या कर रहा है। हमारी जो सरकार है वो निराधार हो गई, जिसका कोई आधार नहीं है, जिसे कुछ पता ही नहीं है। हमारे मुखिया जो मुख्यमंत्री Yogi Adityanath, उन्हें पता ही नहीं है मुझे क्या करना चाहिए। अगर वो चाहते तो उसको रोक सकते थे, जो बाद में और आगजनी में बहराइच जला है, उसको रोक सकते थे। उन्होंने कोशिश नहीं की। क्यों नहीं की कोशिश? छोड़ दिया उन्होंने।
कार्रवाई करा तो रहे हैं और कैसे और क्या हो चाहते हो?
क्या कार्रवाई हुई है? क्या हुई है बताइए, क्या हुई है?
नहीं, police एक्शन ले रही है अपराधियों को पकड़ रही है।
अच्छी बात है, काम है उनका, एहसान नहीं कर रहे हैं वो मेरे पे और आप पे, जिम्मेदारी है उनकी।
उन्होंने खुले मन से खुले मन से कहा था बटोगे तो कटोगे।
तो बटना तो देश को चाहिए नहीं बिल्कुल भी। अब आप इसको किस नजरिए से देखते हो मुझे तो पता नहीं। आप ही इसको हिंदू मुस्लिम के नजरिए से देखते हो, हम तो पूरे भारत के नजरिए से देखते हैं कि भारत की जनता को बटना ही नहीं चाहिए, ना हिंदू में, ना मुस्लिम में, ना सिख ईसाई जैन बौद्ध पारसी में। आप पूरे भारत के नजर से देखिए ना।
देख रहे हैं ये यही यो, योगी जी ने कहा है।
योगी जी ने कहा है तो आपने ही तो सवाल किया मुझसे, सवाल तो मुझसे योगी जी थोड़ी कर रहे हैं, आप कर रहे हैं। आप क्यों उसको हिंदू मुस्लिम के नजरिए से देखिए? आपकी जिम्मेदारी एक पत्रकार होने के नाते है कि आप इस बात को इस देश में पॉजिटिव वे में चलाएं कि भारत की जनता को बटना नहीं चाहिए, एक रहना चाहिए।
अच्छा ये बताइए Uttar Pradesh पे आप लोगों ने सवाल उठा दिया ना, बिल्कुल उठाइए।
ना उठाएं, आप चाहते हैं ना उठाएं।
हिमाचल प्रदेश में जो हो रहा है वो कौन जिम्मेदार है उसका?
हम्म देखिए, हिमाचल प्रदेश में जो हो रहा है अभी उसका मैंने अपडेट लिया नहीं और लूंगी और बहुत जल्दी बोलूंगी भी।
हाँ।
ये मत सोचिएगा कि हिमाचल में, देखिए हिमाचल में मेरी आ, आप मेरा देखिए, आप जो बोल रहे हैं आप यहाँ बैठ के बोल रहे हैं, हम यहाँ बैठ के नहीं बोलेंगे, हम वहां जाके बोलेंगे, समझ गए आप?
मैडम बहराइच में तो दो तीन दिन हुआ है हिमाचल प्रदेश में दो तीन महीने से चल रहा है। हम्म। हम्म।
और ये काबिलियत हम अपने अंदर रखते हैं कि अगर कहीं गलत हो रहा है, जब राजस्थान की घटना में गलत हुआ था तो हमने सबसे पहले बोलना स्टार्ट किया था।
हम्म।
राजस्थान में Congress की सरकार थी और फिर जांच पड़ताल हुई और बहुत से मुकदमे गहलोत जी ने लगाए, मुख्यमंत्री साहब ने, और जितने भी लोग पकड़े गए वो सभी भाजपा के लोग थे और कोई IT cell का था, कोई कुछ का था, कोई कुछ का था। और जहां पर सरकार होती है Congress की, ये जानबूझ के ऐसी चीजें कराते हैं और फिर जांच पड़ताल में इन्हीं के लोग निकलते हैं। हम वहां जाके ही करेंगे इस चीज को, यहाँ बैठ के नहीं करेंगे।
तीन महीने हुआ कितने एफआईआर हुई है हिमाचल में?
कितनी हुई है आप बताइए, कितनी हुई है?
आ, सरकार आपकी आप बताएँगे हम क्यों बताएँ?
आप बत... मैंने आपको क्या बोला? मैं इस पे मैं इस पे कोई अपडेट कैसे कर सकती हूँ जब तक मैं नहीं इस चीज को पूरा जानूंगी, पूरा देखूंगी ना।
हमारी सरकार है हिमाचल में। हम्म। हाँ।
ऐसे कैसे कर दूं मैं अपडेट? आप तो चाहते हैं मैं ऐसे अपडेट कर दूं।
मैडम दो तीन दिन हुआ है यहाँ बहराइच पे आप बयान दे रही है।
हाँ, दो तीन दिन नहीं हुए, पांच दिन हो गए।
पाँच दिन हो गए। चलिए हफ़्ता हो गया।
हाँ, तो मैं मैं Uttar Pradesh में रहती हूँ, क्या मेरी जिम्मेदारी नहीं है?
एक हफ़्ते हो गए आपने बयान दे दिया लेकिन आपका कोई नेता तीन महीने से क्यों नहीं बयान दे रहा हिमाचल पे?
तो हाँ दे दिया कोई। देखिए, आप नेता की बात कर रहे हैं, जिस नेता का आप जिस नेता का बयान चाहते हैं आप उनसे सवाल कीजिए।
आप भी नहीं दिया।
मेरे बयान के लिए अगर मुझसे पूछेंगे, मैंने आपको क्या बोला कि मैंने इस पे
चलिए आपने कितनी बार बोला है? आप पार्टी की सदस्य है, आप।
आपसे सवाल करेंगे पार्टी को लेकर, आपके बड़े नेता को लेकर भी सवाल करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल सवाल कीजिए, बिल्कुल करिए। जब तक मैं उसका पूरा एनालिसिस नहीं निकाल लूँगी मैं कोई जवाब क्यों दूँगी? क्योंकि आज भी मैं बोली हूँ ना, आज चौथे पांचवें दिन बोली जब पूरा मुझे समझ आ गया है तब।
हम्म
और हमेशा जब कोई इस तरीके की चीजें होती हैं पूरा समझ करके तोल करके बोलना चाहिए। अगर तोल करके नहीं बोलते तो आप देख रहे हैं देश का मिनिस्ट्री मीडिया पिछले पांच दिन से क्या कर रहा है।
हम्म
पूरा समझ के बोलूंगी और बहुत अच्छे से बोलूंगी हिमाचल पे, ध्यान रखिएगा, ऐसे नहीं है नहीं बोलूंगी, लेकिन हमें सबसे पहले हमें उसका पूरा जानकारी होना चाहिए।
हम्म हम्म।
आधी अधकचरी जानकारी में पता चले बोले अच्छे के लिए हो कुछ गलत जाए।
जहां पे BJP की सरकार है आपको पांच दिन में समझ में आ जाता है, लेकिन जहां पे आपकी खुद की सरकार है वहां पर तीन महीने में नहीं समझ में आ रहा।
क्योंकि यहाँ मैं रहती हूँ, यहाँ यहाँ मैं हूँ, मैं यहाँ रहती हूँ, यहाँ मेरा घर है Uttar Pradesh में।
अच्छा, हम्म।
और दूसरी बात, और दूसरी बात हिमाचल जाने में मुझे पूरा एक दिन लगता है, ठीक है, और अभी मैं गई नहीं हूँ, बहुत सी व्यवस्थाएं ऐसी हैं, पारिवारिक भी बहुत सी चीजें अभी नहीं जा पाई हूँ मैं, और मैं
पार्टी से भी तो जुड़ी है आप। हम्म हम्म
नहीं तो ये
जाऊंगी अभी।
हम्म।
ये तो मानना पड़ेगा कि योगी जी के राज में कानून व्यवस्था ठीक चल रही है, एक्शन होता है जो भी अपराधी हो।
अच्छा ये ठीक है कि एक लड़का मर गया, ये ठीक है, इतनी police के बीच में एक लड़का किसी की छत पे चढ़ गया, ये ठीक है?
नहीं, अपराधियों पे एक्शन तो होता है, तो वो घटना थी।
अच्छा घटना थी ये। और, और फिर आप क्या पूछना चाहते हैं मुझसे?
नहीं तो एक्शन तो होता है, ये तो मानना पड़ेगा आपको।
अच्छा एक्शन होता है, अगर ये एक्शन होते तो जितने Uttar Pradesh में यात्राएं शोभा यात्राएं निकली तो सभी शोभा यात्राओं पे ही क्यों ऐसी चीजें हुई?
अपराधियों पे एक्शन नहीं होता।
अगर एक्शन होता एक भी यात्रा पे Uttar Pradesh के अंदर, चाहे वो लखीमपुर वाली हो, अभी गणपति विसर्जन था तब
तो विपक्ष की
सत्रह को हमारे यहाँ विसर्जन था, सोलह के विसर्जन में लखीमपुर में ऐसा हुआ, Uttar Pradesh में योगी जी की सरकार उन्हीं से तो सवाल करेंगे।
नहीं तो वो तो कहते हैं अपराधियों को बख्शा नहीं जाएगा।
अगर बक्सा नहीं जाएगा तो ये इतनी चीजें हुई क्यों? अभी की बात है तो रिसेंट, ताजा ताजा सितंबर की, सत्रह सितंबर सोलह सितंबर लखीमपुर मामले की बात है।
नहीं तो क्या लगता है कि जिस तरह से एक्शन भी होता है उसके बाद में भी अपराधी इस तरह की घटनाएं कर देते हैं?
देखिए वही एक्शन भी होता है फिर भी लोग कर रहे हैं, तो जो आप जहर टीवी वाले बैठ करके फैला रहे हैं, एक दूसरे के प्रति धर्म का एंगल दिखा के चला रहे हैं, और जो खुले मंच पे नेता भाषण दे रहे हैं, है ना, ये इन सब चीज़ों का बड़ा इफेक्ट है जो नौजवान पीढ़ी के दिमाग में घुस रहा है और फिर इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं।
आप इसको कैसे देखते हैं? एक भड़काऊ गाना जो इस तरह की उन्माद को बढ़ावा देता है, या फिर इंडिया में जो चल रहा है रेडियो रवाना godi media.
देखिए मैंने आपको देखिए मैंने आपको देखिए सबसे ज़्यादा मीडिया का तो बहुत बड़ा योगदान है इस तरह के चीज़ों में को ख़राब करने में, क्योंकि मीडिया को एक जिला नहीं सुनता है, पूरा देश सुनता है।
हम्म, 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 हम्म।
ठीक रही बात भड़काऊ गाने चलाना, एक गाना उसमें बता रहे थे कि डैश डैश करके कोई गाना चलाया जा रहा है, हाँ हाँ, लेकिन यूट्यूब पे देखना एक अलग है, यात्राओं में चलाना एक अलग है।
ऐसे क्या गाने यूट्यूब पर मैंने देखे हैं। नहीं, यात्रा में भी चला है।
हाँ यात्रा में जो गाना चला है वो चलाना और उसको चलवाना दोनों ही गलत है, दोनों ही गलत है ना।
हम्म, हम्म।
फिर अब इतनी सारी प्रशासन, इतना सारा police क्या कर रहे थे वो?
जब इस तरीके के, हालांकि मैंने गाना नहीं सुना है, लेकिन जब इस तरीके के गाने चल रहे थे तो police क्या कर रही थी? सुन रही थी, बस कानों में श्रवण कर रही थी। सरकार का सिस्टम क्या कर रहा था, क्या कर रहा था?
इस पूरे मामले के जिम्मेदार किसे मानते हो आप?
इस पूरे मामले की जिम्मेदार सबसे ज़्यादा जो है वो जो भड़काऊ भाषण बड़े-बड़े मंच पे नेता देते हैं, उल्टे सीधे बयानबाजी धर्म को लेकर, जात को लेकर, कास्ट को लेकर के जो बयानबाजी करते हैं वो, और जो देश का मिनिस्ट्री मीडिया जिसको चौथा स्तंभ कहा जाता है दुर्भाग्य से, उनका बड़ा योगदान है इस चीज़ में।
तो विपक्ष क्या कर रहा है वो चौथा स्तंभ रेडियो नालंदा को लेकर?
हम उस बात को उठा रहे हैं, हम उठा रहे हैं उस बात को। और कौन उठा रहा है आज इस बात को? कौन उठा रहा है देश में बताइए? विपक्षी उठा रहा है। क्या किसी विपक्ष के नेता ने इस पे अपनी प्रतिक्रिया नहीं दी? दी है। और जब उठाते तो आप कहते हैं आप राजनीति कर रहे हो, मतलब विपक्ष को जीना नहीं चा, देना चाहते तुम लोग।
मैडम आप लोग आवाज भी उठाते थे बड़ा मॉडल तरीके से, एसी में बैठ के, एसी में बैठ के सड़कों पे आइए।
क्या मॉडल है ये? ये क्या मॉडल तरीका है? क्या एसी में बैठना? सुनिए, क्या एसी में? अगर आज बहराइच मैं जाती हूँ तो लोग मुझे क्या बोलेंगे? देखो यहाँ तो हिंसा भड़क रही है, आगजनी हो रही है और इनको अपनी राजनीति की पड़ी है। तो तुम बेपैंदी के लोटे और लुढ़कते रहते हो।
मैं उसकी बात नहीं, मैं तो मैडम मैं मीडिया की बात कर रहा हूं, मैं
तुम ही यही बात बोलोगे, तुम भी यही बात बोलोगे, तुम भी यही बात बोलोगे।
मैं Bahraich की नहीं मीडिया की बात कर रहा हूं।
आज बहराइच, मैं मीडिया की बात नहीं कर रही हूँ, मैं आपसे अपनी बात कर रही हूँ, मैं जमीन की बात कर रही हूँ। जमीन पे हम जमीन वाले लोग हैं, आप हमसे जमीन की बात कर रहे हैं और हम जमीन वाले लोग हैं।
क्या रामगोपाल मिश्रा के साथ में आप खड़ी हो?
देखिए जो राम गोपाल मिश्रा, देख देखिए Rahul Gandhi जी जाएंगे नहीं जाएंगे ये उनका अपना आ, मामला है और वही इस विषय में जवाब दे पाएंगे।
क्या उनके घर पे मिलने जा, जाएंगे मतलब Rahul Gandhi या आप मतलब विपक्ष की बात?
लेकिन अगर आप मेरी बात करते हैं, अगर मुझे आ, police प्रशासन द्वारा अनुमति दी गई तो मैं बिल्कुल जाऊंगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ मेरी वजह से कोई भी चीज़ें खराब हो, क्योंकि उन लोगों का कहना है कि हम लोग किसी नेता को इधर नहीं आने दे रहे हैं ताकि चीज़ें शांत रहें, हम लोग कोई खराबी नहीं चाहते। अगर मुझे अनुमति दी जाएगी तो मैं जाऊँगी, क्योंकि मेरे समाज से भी वो है। दूसरी बात, अब वो व्यक्ति है नहीं, गलती उसकी थी, लेकिन जब वो इंसान ही अब नहीं है तो क्या मैं उनकी गलतियाँ बताऊँ? तो इसीलिए मैं उनके घर पे अगर मुझे अनुमति दी जाती है तो मैं जाऊंगी।
रामगोपाल मिश्रा की जो पत्नी मांग कर रही है encounter होना चाहिए, मतलब जो भी अपराधी है, तो कै, कैसे देख रही हो उनके मांग को?
देखिए उनकी मांग को मैं इस नज़रिए से देखती हूँ कि देखो जिसका जाता है उसी को पता चलता है, जिसका मरता है उसी को पता चलता है। आज उनका ये मांग जो है, ये जांच जो उनकी मांग कर रही हैं वो वो उनके घर से एक 22 साल का लड़का चला गया, उनका पति चला गया, जिसके पीछे उसको ज़िंदगी गुजारनी थी। तो इस समय इस तरीके के बयान देना मैं उनके गलत नहीं समझती हूँ। लेकिन जो सरकारी व्यवस्थाएं हैं, कानून है, कोर्ट है, कचहरी है, कोर्ट में सब ये सब चीज़ें होती हैं, जो जायज़ होगा वो होना चाहिए और उनकी आर्थिक मदद भी होनी चाहिए, है ना। लोग तो कहते हैं कि मतलब पंडित गरीब नहीं होते, ऐसे लोगों का मानना ये सोच है। ऐसे ऐसे गरीब लोग परिवार में है और भी बिरादरी के लोग गरीब हैं। अगर राम गोपाल मिश्रा की जगह इस बात को कहने वाला कोई प्रजापति होता या कोई दलित होता या कोई और भी व्यक्ति होता, तब भी मेरा यही जवाब होता कि उनकी आर्थिक मदद होनी चाहिए। उनके पास सुना है कि घर भी नहीं है, सरकार ने उनको आश्वासन दिया है, घर भी देंगे, पता नहीं देंगे नहीं, सिर्फ आश्वासन दिया, अगर देना होता तो वहीं के वहीं कुछ ना कुछ दे देते। आज परिवार के बीच जवान बेटा भी नहीं है, इस समय मदद की बहुत ज़रूरत है। और मैं अपने समाज से भी निवेदन करती हूँ, ब्राह्मण समाज से और भी भाईचारे से, अपने और बिरादरी के भाईचारे से, सनातन धर्म के लोगों से भी निवेदन करती हूँ मैं कि ये इस तरीके की चीज़ जो हुई है, ये एक शोभा यात्रा में हुई है सनातन धर्म की, तो जिससे जो बन पड़े आप मदद कीजिए।
आपने बोला सनातन धर्म के भाई से, क्या वो पूरे देश का भाई नहीं था, केवल सनातनी का ही भाई था?
हम्म। देखिए, ये जो बात है ये हमारे धर्म की एक यात्रा थी, तो मैं अपने धर्म के लोगों से ही निवेदन कर रही हूँ।
वो तो देश का ही बेटा था ना।
लेकिन अगर किसी को मदद करनी होगी तो वो ये नहीं देखेगा कि मैंने अपने लोगों से किया, क्योंकि वो शोभा यात्रा सनातन धर्म की थी, तो इसलिए मैंने उन्हीं से बोला। लेकिन अगर किसी को इंसानियत अपनी दिखानी होगी तो वो कोई भी इस देश में मदद कर सकता है।